दोस्तों अभी मैं आपको बताऊंगा देशी पूसपस, साइध कई मेरे भाई या मेरी जो महने लगाती होगी, लेकिन आपको मैं एक तरीका बताऊंगा और इसके बेनिफिट्स बताऊंगा, आपको मैं बता देता हूँ को देशी पूसप या कोई भी आप फूसप मारते हो लेकिन जो ये देशी पूसप से इसको मारने से क्या होता है आपका हड़ी में जो रीड की हड़ी है और बोडी स्टेज करती है और इसमें हाइट इंक्रीज होती है तो जिन बंदों की हाइट कम है तो आप देशी पूसप लगा सकते हो और दूसरा आपका क्या होता है जो यह तो हमारी पुरानी परंप्रा है कही सालों से चली आरही है कि देशी पुसप मानने से हमारा बोडी का एक सुडोल मलब जो आपके चेस्ट वगर है वो एकदम अच्छी तरीके से आपके मलब विक्सित होते है तो जैसे कहीं बेडिगल पॉइंट भी रहता है बोईज का का चेस्ट अपडाउन का तो यह पोइंट भी रहेगा और हाइट आप भी नहीं रुकेगी तो यह मापको जैसे मेरे बोईज गल्स है इनके मादेम से आपको मैं बताऊंगा डेमो देके कि आपको प्रोपर जैसी फुसप्स की प्रकार लगाने बोईज रडी बेंट इस हिसाब से आपको पुसप्स लगाने है देशी पुसप्स ने तो इससे आपकी हाइट रुकेगी और ने आपको कोई प्रोब्लम होगी खासकर चिन बंदों से बीम वगरा नहीं लगती और आपको यह हाथ मलब आपके बाजू वगरा आपके कंदे मजबूत होंगे और चेस्ट का भी विकास होगा इसके अंदर जो खासकर गई बंदों का चेस्ट वगरा कम रहता है आपको पता यह चेस्ट फुलाना भी पढ़ता है चेस्ट 77 से 77 से 82 खासकर आर्मे मांगते हैं और SSGDM 80 से 85 तक मांगते हैं तो आपका चेस्ट भी इंकरीज होगा आपकी पु लगा हो अगले सप्ता फिर उसको 15 या 20 कर सकते हो आपकी केपिसिटी के उपर है कि आप कितना जेन सकते हो यह निए कि एक दिन में 50 माली और एक मेने तक आप पुसब नहीं लगा लेकिन जोस के साथ आपको भोश भी रखना है तो यह 10-15 से 10 से स्टार्ट करना फिर हर सप् 15 अगले सप्ता 15 फिर 20 फिर 25 फिर 30 फिर 35 चारिस पचास और आपकी इतनी केपिसिटी होने चीए कि 100-100-200-200 आप लोग कुसब लगा सको तो इस हिसाब चाहिए आपको प्रेक्टिस करने यह वीडियो आपके लिए साहिद काफी हेल्फन रहा होगा वीडियो अच्छा लगे